आर जेडी ने तो सब कुछ तैक कर लिया नमांकन भी हो गया लेकिन NDA उल्ची हुई है जी आँ NDA क्योंकि लगातार जेडी और भारतिय जनता पार्टी की बात करें NDA की सरकार है लेकिन सवाल ये उठता है कि अब नाम कौन होगा इस पर कब मुहर लेगेगी इस पर सब की निगाए है और आपको सबसे बड़ी बात ये बता दे कि देखिए भारतिय जनता पार्टी दो कोटे की बात करें दो ऐसे सीथ है जो भारतिय जनता पार्टी के कोटे से जाएंगे जबकि एक ऐसा सीठ है जो जेडियू से जाएगा लेकिन जेडियू अभी तै नहीं कर पा रही है क्योंकि इसमें कोई दो राय नहीं आर्सी पिसिंग जो कि आजकल भारती जनता पार्टी से बेयाद करी अब सवाल उठता है बैठक हुई है मुख्यमंत्री इंदेश कुमार से मुलाकात हुई है अब आगे क्या होगा आखिर ये उल्जन कब तक रहेगी इंदेश का मामला है जद यूब हाले है वो दिसिजन लेंगे समों ने मुख्यमंत्री जी को अधिकरत किया है उनका परश्रल मामला है उनके पार्टी का मामला इसमें तो हमको कुछ करना नहीं है जो होगा उदेखना है कि तेरे ख्याल से अब तक तो निशन हो जाना चाहि हमको लगता है नितिश जी थोड़ा बिजेपी के दवाव में जो है उडिक्सिन नहीं लेफ़ता करे होंगे हलाकि उनका अंधुरूनी मामला है उस पर हम नहीं जाना चाहते हैं राष्टे जनता दलने दो लोगों को परत्यासी के तौर पर चैरित के और नमांकर भी हुए दाकिला हुई राष्वा साल साल मिर्सा भारती जी फैया जाहमत जी फैया जाना मुझे मिर्दुभासी हैं सरल सुभाब के हैं लंबे अर्शे से पाटी में हैं दो बार भी धायक रहा हैं इस बार वो चुनाब हार गया थे वो इलाकों को ध्यान में रख करके लाल जोने उनको दिये जदियो की परंपरा सुलू से बनी हुए कि दो बार से दी किसी को वो नहीं देते हैं किसको भेजना है, नहीं भेजना है, यह जेडियू का अपना अन्दौरुनी मामला है, इसमें भारते जंता पार्टी कहीं भी खड़ी नहीं है। पार्टी के आप जानते हैं कि हाल के दीनों में ही बैठक हुई है विधायक दल के बैठक में सर्वेमाने नेता माननी मुख्यमंत्री नितिशकुमार जी के लोगों ने अधिकिर्थ किया है यह बहुत अच्छी बात है और उन्होंने ही मैंने जब अधिकिर्थ है तो खुद को उसना करेंगे देखी अभी दो दिन बचे हैं और इस दो दिन में तैह हो जाएगा कि हमारे जेडियों की तरफ से कौन राजसभा के उमिद्वार होंगे माने निया मुख्यमंत्री श्री नितिशकुमार जी हमारे आला कमाने और हमारे मुख्या है जो उनका फैसला होगा वो सभी को मनजूर होगा और इसलिए चिंता की कोई बात नहीं है बस दो दिन की बात है दो दिन के अंदर आपको बिल्कुल पता चल जाएगा कि जेडियों की तरफ से उमिद्वार कौन है तमाम जानकार के साथ हमारे साथ डिप्टी रेजिडेंट एडिटर पतना से धीरज ठाकुर लाइब जो चुक है धीरज लगातार इस खबर पर आप नजर भी बनाई हुए सवाल ये उठता है कि क्या जेडियों के लिए इतना मुश्किल हो गया है एक नाम तै करना क्योंकि अब दिन भी बहुत कम बचे एक तरह पारजेडी ने देखिए नामांकन भी हो गया एंडिये में सस्पेंस अभी बढ़करार क्योंकि बीजेपी ने तै तो कर लिया है लेकिन वेट अन्वाच की स्थिती में है भारती जनता पार्टी क्या लगता है कब तक तै हो जाएगा कि देखिए आव वक्त तो कम बचा है दो तीन दीन का वक्त है समय है अंतिम तारीक है नमांकन करने का अंतिका उससे पहले जरूर मैंने पहले भी आपसे बातचीत हुई थी तो मैंने कहा था कि 29 तारीक तक यह जरूर तै हो जाएगा और अभी कुछ देर पहले मुझे उप कि दिखन्द कुछबाहा ने कहा है कि आप मीडिया के लोगों ने इसको संसे बना रखा है कोई सब्स नहीं है संसे नहीं है राजसभा के उमिदवार में लगा जब ना अंतिम तारीक को ही ज्यादा तर लोग नमांकन करते हैं और जिस तरह अनील हग्रे ने अंतिम तारीक क होगा और वक्त आने पर सारा ने ले लिया जाएगा और बता दिया जाएगा आपको कि निटे कि इतने दीनों से जो कवायत चल लाई है नितियस कुमार के और श्रीटेरिक हो रहे हैं में है इसलिए कहीं न कहीं देरी हो रही है इस बात को लेकर के एक फैसला ओर भी है कि केंद्रिए मंत्री है Naras submit आगर है वह नहीं जाते है तो क्या पार्टी के कुछ उनके जो कुछ लोग है पार्टी में कुछ ऐसे यह क्या नाराज़गी हो सकती है कुछ लोगों को नाराजगी हो सकती है तो इन सब पर भी एक देखा जा रहा है मन्थन चाजा रहा है लेकिन कल तक उमीद है कि 29 तरह के जरूर बता दिया जाएगा कुछ काज़ात भी तयार करने होते है और तयार हो जहां तक बीजेपी की बात है बीजेपी अभी कुछ दिर पहले अभी से कुछ दिर पहले कुछ दिर बाद शाह दिली में आरुन सिंग जो जनरल सेक्रेटरी हैं वो प्रेस कौफरेंस करेंगे और मुझे लगता है कि साइद वो राजसभा उमीदबारी को लेकिन यह जरूर है कि जेडियू में रसीपी सिंगे उमीदबारी को लेकर के काफी पशोपीस रही है आपसी सहमती उस पर नहीं बन पाई है और आपसी सहमती अगर बन पाती तो इतना वक नहीं लगता हालांकि अब पाला जो है और नितिश कुमार के पार्टी ने अधिक कुमार की राजनीति को उन्हें किसी भी चीज फैसलाले में इतना वक्त नहीं लगता था लेकिन आपने अभी महत्पुर्ण बात कहीं कि देखिया आर्सीपी सिंग से वह अब रिस्ते नहीं है और यहीं वज़ा है कि वक्त लग रहे क्या आपको लगता है अगर अभी क्यो मुश्किल होता है उनको कि इसको उमिद्बार और उनके नजर में कौन अच्छा है और किसको भी चाहते हैं ताकि उनकी आवाज है वह राजसभा में उठाए तो यह प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल होता है चुकि जो कहा जाता है कि नितिश कुमार के जो साथ मिराते हैं उनको भी नहीं पता होगा कि इस सब मामले में नितीश कुमार क्या फैसले लेते हैं तो यह बहुत प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल होता है कि कौन होंगे उमिद्वार चुकि नितीश कुमार जो है वो अपने मंद से फैसला लेते हैं और जिस तरह से उनके साथ भी जो रहते हैं उनको भी पता नहीं होता है कि किसको विल्कुल देरा जब देखने वाली बात है यह सस्पेंस कब तक हाला कि देखे कल तक तो हुई जाएगा खुलासा हमारी सार जुर्मी के लिए आपका शुक्रिया तो देखिए कौन होगा जेडियू के उमिद्वार यह त अखिर इतना वक्त लग रहा है तो यह तो तैय है कि कहीं न कहीं मन्थन चाहिए